नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। ये अड़सठवीं bpsc के लिए Test2 है। Test1 कल हमने कर लिया था और उसमें बहुत सारे स्टूडेंट के अच्छे नंबर आए हैं और उसमें दो तीन मिस्टेक हो गया था, क्योंकि इसमें एक जगह आंसर गलत दिया हुआ था, एक जगह मैंने गलती की थी। जैसे कालीबंगा के लिए मैंने समझा तो दिया था कि कालीबंगा में क्या-क्या था, और लेकिन मैंने बोल दिया था गलती से गुजरात शायद बोला था। तो ये राजस्थान में है, हड़प्पा का स्थल है, ये राजस्थान में है ये कालीबंगा। दूसरा चीज़ करेक्ट करते हैं जो इसमें आंसर गलत दिया हुआ था, वो था कि गंगा में कौन सी नदी नहीं मिलती है, तो उसका बागमती आंसर दिया हुआ था। तो मुझे उसी समय डाउट हुआ था उस पर, तो फिर मैंने इसको रीचेक किया बार बार, क्योंकि गलत नहीं पढ़ के जाना चाहिए। तो फल्गु भी होगा और बागमती भी होगा, दोनों नदी जो है वो गंगा में डायरेक्ट नहीं मिलती हैं, इसलिए उसका आंसर ई हो जाएगा। अगला सवाल था कि जो रेलवे के नए सीईओ, रेलवे बोर्ड के नए सीईओ बनाए गए हैं, ये 1 जनवरी 2023 का करंट है, 1 जनवरी 2023 का करंट है कि इसके अब नया अपडेट कर लेना आप लोग। अनिल कुमार लाहोटी, अनिल कुमार लाहोटी, इनको बनाया गया है रेलवे बोर्ड का नया सीईओ। ध्यान में रखना इन चीज़ों को, वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है ये और ये पूछे जा सकते हैं। मॉडल 2 है, 140 क्वेश्चन हम लोग इसमें प्रैक्टिस करेंगे और कल वाले का पीडीएफ कल अपलोड हो जाएगा, आज अपलोड हो जाएगा शायद। उसके बाद से अगर किसी को पीडीएफ पहले चाहिए हो किसी भी टेस्ट का, तो आपको चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा और सब्सक्राइब बटन के बगल में ज्वाइन रहता है, वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए, पहले ही आपको पीडीएफ मिल जाएगा वीडियो से पहले ही, जिससे आपका रिवीजन अच्छे से होगा, वरना आपको 2 दिन बाद पीडीएफ मिलता रहेगा। पहला सवाल है, कथा सरित सागर किसने लिखा है? तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा, इसको सोमदेव जी ने लिखा है। क्या है इसमें किंवदंतियाँ हैं जो आप करियाँ, परियों की कहानियाँ सुनते हो, कथाएँ सुनते हो, उसी पर आधारित है एक पुस्तक, 11वीं शताब्दी में लिखा गया था कथा सरित सागर। क्वेश्चन करने के तरीके को थोड़ा सा बदलना, तुक्का मारने की कम कोशिश करना और निगेटिव मार्किंग चूंकि ऐड हो गया आपके एग्जाम में, उस हिसाब से प्रैक्टिस करना है आपको सवाल। ओके, दूसरा है कि हड़प्पा सभ्यता के संबंध में इनमें से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? मोहनजोदड़ो यह सिंधु के दाहिने किनारे पर स्थित है। कालीबंगा राजस्थान या घग्गर नदी के तट पर था। मातृदेवी या शक्ति माँ भगवती राजधानी के शहर लोथल और कुंतसी है। तो दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा? दूसरे का आंसर दिया हुआ है डी दिया हुआ है। जॉन मार्शल इस शब्द का प्रयोग उपयोग करने वाले पहले शोधकर्ता थे। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पहले यूज इन्होंने ही किया था। और जो राजधानी शहर था वो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा को माना जाता है। जुड़वा शहर जिसको कहा जाता है, मोहनजोदड़ो जिसको प्रेतों का टीला भी कहा जाता है, और हड़प्पा शहर को माना जाता है राजधानी शहर। जिन्होंने पाटलिपुत्र को अपने शासनकाल में मगध की राजधानी बनाया और यहाँ एक छोटा सा किला बनवाया, वो कौन थे? तो तीसरे का आंसर क्या हो जाएगा? सी उदयन। उदयन ने सबसे पहले बनाया था। भारत में प्रमुख बौद्ध संरचनाओं में से एक सारनाथ में स्तूप का निर्माण महा, महान मौर्य राजा अशोक के द्वारा किया गया था। उस स्तूप का नाम बताइए। तो चौथे का आंसर क्या हो जाएगा? धमेक स्तूप है वो।
ओके, धमेक स्तूप है और ये कहाँ पर है? बनारस अगर आप गए होंगे तो वहाँ से तेरह किलोमीटर दूर है मात्र। ये घूमने की जगह है, अच्छी जगह है। अगला है कि बाद में वैदिक काल के धर्म के प्रकृति के बारे में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है? बाद में वैदिक काल के धर्म के प्रकृति के बारे में पूछा गया है आपसे। और स्टेटमेंट वाले सवाल अब आप थोड़ा सा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bpsc में पूछा जाएगा। इसका हो जाएगा कि इस अवधि में मूर्ति पूजा का अभ्यास किया गया। पूरे वैदिक काल में कभी भी मूर्ति पूजा का अभ्यास नहीं किया गया है, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। मूर्ति पूजा पूरे वैदिक काल में कहीं भी नहीं है। प्रकृति पूजक थे, यज्ञ जरूर करते थे, लेकिन यज्ञ में किसी मूर्ति की पूजा नहीं होती, यज्ञ में अग्नि में आहुति दी जाती है, इसलिए इसका ध्यान रखना। ओके, लेकिन यहाँ पर सवाल में क्या पूछा गया है? सवाल में एक चीज़ बोला गया है कि बाद के वैदिक काल की बात की गई है, यानी कि उत्तर वैदिक के बाद की बात की गई है। उस समय हमें मूर्ति पूजा का प्रमाण मिलता है। अगर सिर्फ वैदिक लिखा रहता है यहाँ पर, तब ये बी वाला जो है ये पूर्ण रूपेण हो जाता। तो चूंकि क्या पूछा है कि कौन सा सही है इनमें से, तो बाद के वैदिक काल में जो मूर्ति पूजा है उसका अभ्यास किया गया था। ओके, और यहाँ पर क्या दिया हुआ, इस काल में भगवान इंद्र ने सर्वोच्च पद पर कब्जा रखा। नहीं, भगवान इंद्र की जब भी बात आएगी तो पूर्ण रूपेण वैदिक काल की बात आएगी। वैदिक काल में इनको सर्वोच्च देवता माना गया। बाद के समय में त्रिदेव की जो बात की जाती है, जिसमें ब्रह्मा विष्णु महेश आते हैं, उनकी चर्चा होने लग गई थी। अगला है कि पुष्कर जो हथियारों की देखभाल करने वाला था को क्षत्रियों का देवता माना जाता। नहीं, पुष्कर को शूद्रों का देवता माना जाता था। किनका देवता? शूद्र लोगों का देवता माना जाता था पुष्कर को। ओके, बलिदान प्रमुख बन गया, हालांकि निजी बलिदान निषिद्ध था। बलिदान धीरे धीरे बंद होने लग गया था, धीरे धीरे कम होने लग गया था। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बाद के वैदिक काल में हमें क्या देखने को मिलता है? मूर्ति पूजा का अभ्यास के बहुत सारे प्रमाण मिलते हैं हमें। जब बाद के वैदिक काल में मूर्ति पूजा का अभ्यास होगा तभी तो जो बौद्ध धर्म है वो मूर्ति पूजा का विरोध करने के लिए प्रकट होते हैं। महात्मा बुद्ध मूर्ति पूजा का जो विरोध करते हैं वो किसकी मूर्ति पूजा का विरोध कर रहे होते हैं? तो यही जो उत्तर वैदिक काल में छोटे मोटे मूर्ति बनाने के पूजा शुरू हुए थे, इसका विरोध करते हैं वो। अगला है कि बहु बुद्धवाद में त्रिरत्न क्या संकेत करता है? त्रिरत्न का आपने नाम सुना होगा बौद्ध धर्म में, ये पूछा गया आपसे। तो छठे के आंसर क्या हो जाएगा? बुद्ध धर्म और संघ की बात करता है। ओके, श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार था? तो सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? अशोक जिम्मेदार था। अशोक ने ही भेजा था वहाँ पर। उन्होंने देवनाम प्रियदासी का खिताब भी ग्रहण किया था, ये सब हमें पता चलता है उनके शिलालेख से। और उनके समय में कौन सा हुआ था? तो उनके समय में तीसरा बौद्ध संगति का भी आयोजन किया गया था अशोक के समय में। ओके, और श्रीलंका बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए पूरे पूरे रूप से यही जिम्मेदार हैं। अगला है कि प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिन्हें अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? तो आठ के आंसर क्या हो जाएगा? हरविषभ सूरी।
थे, जैन आचार्य थे, इनको अकबर ने राज दरबार में बुलाया और इनको सम्मानित किया था। कब? पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने गुजरात से जैन धर्म के जैन आचार्य हरविजय सूरी को जगत गुरु को उपाधि भी दिया था। हर विजय सूरी नाम है इनका, हर विजय सूरी नाम है इनका, जरूर ध्यान में रखना। जगत गुरु की उपाधि किसको दी थी ये भी पूछा जाता है। अशोक के समकालीन तुरमाया किसके शासक थे? तो नौ का आंसर हो जाएगा ए, ये मिस्र का शासक था तुरमाया। मध्यकालीन भारत के आर्थिक इतिहास के संदर्भ में शब्द अरघट्टा किसे निरूपित करता है? मध्यकालीन भारत में पूछा गया है, जो इकोनॉमिक हिस्ट्री है उसमें अरघट्टा का मतलब क्या होता था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? भूमि के सिर के सिंचाई के लिए प्रयुक्त जल चक्र, वाटर व्हील, उसको अरघट्टा कहा जाता था, वाटर व्हील। निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है? पाठ महावस्तु सोलह महाजनपदों का नाम प्रदान करते हैं। अवधि की अवधि की राजधानी अवधि होगा, कौशाम्बी थी। प्राकृतिक संसाधनों की प्रचुरता ने मगध को इस क्षेत्र में सबसे मजबूत बनाया। तो ग्यारह का आंसर तो बी ही गलत दिख रहा है ना भाई। अवधि की राजधानी कौशाम्बी कथन सही नहीं है, ये बिल्कुल गलत दिया हुआ है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और ये वाला स्टेटमेंट पढ़ लो कि महाजनपद का तात्पर्य बड़ी संख्या में शहरी और ग्रामीण बस्तियों के संघ को संदर्भित करता है। महाजनपद सबसे पहले क्या था? जन था, फिर जनपद बना, उसके बाद फिर महाजनपद बनने लग गया। महाजनपद के बाद बड़े बड़े साम्राज्य दिखते हैं हमें, जैसे मौर्य साम्राज्य की बात आ जाती है। आराम बाग मूल रूप से निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के द्वारा बनवाया गया था? तो बारह का आंसर हो जाएगा डी, बाबर के द्वारा बनवाया गया था। आराम बाग मूल रूप से मुगल सम्राट बाबर के द्वारा पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बनवाया गया था। अगले सवाल पर चलते हैं कि शेर शाह का उत्तराधिकारी कौन था? तो तेरह का आंसर क्या हो जाएगा? इस्लाम शाह था उसका उत्तराधिकारी। ओके, इस्लाम शाह। शिवाजी महाराज के समय में मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? अष्टप्रधान कहा जाता था। और शिवाजी का अष्टप्रधान बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर पढ़ के जाना चाहिए आप लोगों को। एस के पांडे की बुक में पूरा मध्यकालीन भारत में दिया हुआ है ये। भारतीय मुगल चित्र किस मुगल सम्राट के शासनकाल में फले फूले? तो ये तो यूपीएससी का भी क्वेश्चन है, यूपीएससी 2019 का क्वेश्चन है ये प्री का, और ये जहांगीर के शासनकाल में फले फूले हैं। पंद्रह का आंसर सी हो जाएगा। शुरुआत किसके समय में हुआ था? अकबर के समय हमें शुरुआत देखने को मिलती है। किनके नेतृत्व में सचिन नाथ सान्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन एचआरए का नाम बदलकर एचएसआरए कर दिया गया, ये पूछा गया है। का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन कर दिया गया। तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ई, क्योंकि सरदार भगत सिंह और चंद्रशेखर आज़ाद जी के नेतृत्व में एचएसआरए का गठन किया गया था। इस चीज़ का ध्यान रखना। और इसमें और किनका किनका नाम आता है? तो इसमें और भी बहुत सारे थे, जैसे सुखदेव थे, भगवती चरण बोहरा थे, इन सब का भी नाम आता है। एचएसआरए का स्थापना फिरोज शाह कोटला में किया गया था, दिल्ली में।
भारत के ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? भारत के ब्रह्म समाज, सत्रह का आंसर हो जाएगा सी, केशव चंद्र सेन जी का नाम आता है। देवेंद्र नाथ ने अठारह सौ पैंसठ में केशव चंद्र सेन से आचार्य की उपाधि छीन ली, इसलिए केशव चंद्र सेन मूल ब्रह्मो समाज और समूह से निकले और देवेंद्रनाथ टैगोर के प्रभाव में खुद को खुद के नाम से जाना जाने लगा आदि ब्रह्म समाज। केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में समूह ने खुद को भारतीय ब्रह्म समाज या नवीन ब्रह्म समाज कहा, केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में। ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय क्या था? तो जो आप भगत सिंह वाली मूवी देखोगे उसमें भी इस चीज़ की बहुत ज़्यादा जिक्र आती है। ट्रेड यूनियन बिल के खिलाफ वो लोग बहुत संघर्ष कर रहे होते हैं। तो 1926 से उनचालीस का समय जो था ट्रेड यूनियन बिल के क्रांतिकारी चरण था, ट्रेड यूनियन आंदोलन का। ट्रेड यूनियन आंदोलन क्या होता है? जो मजदूर लोग आंदोलन करते हैं, फैक्ट्रियों के मजदूर लोग, उनकी बात हो रही है यहाँ पर। ओके, उन्नीसवां है कि उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान होने वाले वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कौन सा था? तो ये तो सभी को पता होगा, ये गलत नहीं होना चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, पटना था केंद्र इसका। अगले सवाल पर चलते हैं कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? British India Society London, East India Association Calcutta, National India Association London, National Indian Association Bombay. अब इसमें से आपको क्या बताना है कि कौन कौन से सुमेलित नहीं है। तो बीस का आंसर दिया है दो और चार। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन कलकत्ता सुमेलित नहीं है और नेशनल इंडियन एसोसिएशन बम्बई गलत दिया हुआ है। ओके, ये जो दोनों संस्था है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन और नेशनल इंडियन एसोसिएशन, इन दोनों को ब्रिटेन में स्थापित किया गया था। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना दादा भाई नौरोजी ने किया था। ओके, इसका आंसर डी हो जाएगा, दो और चार दोनों गलत सुमेलित हैं। सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित पार्टी कौन सी थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस जी ने। इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी। आप लोगों को पता ही होगा उन्नीस सौ उनचालीस में इसकी स्थापना हुई थी और जो आपने सुना है हरिपुरा और त्रिपुरी कांग्रेस संकट जो सुना है उसी के बाद स्थापना हुआ था इसका। हरिपुरा कांग्रेस की इन्होंने अध्यक्षता की थी। त्रिपुरी संकट आया था कांग्रेस का, जिसमें सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के से इस्तीफा दे दिया था और फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। फॉरवर्ड ब्लॉक आज भी काम करता है, पश्चिम बंगाल में राजनीतिक पार्टी है। बाईस नंबर सवाल है, किसान आंदोलन है और नेता उनके दिया हुआ है, मैच करना है आपको। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बकास्त भूमि आंदोलन, कार्यानंदन शर्मा। ए का आंदोलन के कौन थे? बी का आंसर क्या हो जाएगा? मदारी पासी जी का नाम आता है एक आंदोलन में। मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह में किसका नाम आता है? तो सी का दो हो जाएगा, कुन्हमद हाजी का नाम आता है। अवध किसान सभा तो बाबा रामचंद्र का नाम आता है। ओके, और इसको मैच को सही से ढंग से याद रखना, इस तरह के सवाल आपको खूब मिलेंगे इस बार। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। सरोजिनी नायडू निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी उन्होंने? तेईस का आंसर हो जाएगा डी, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता सरोजिनी नायडू जी ने किया था। ओके, हैदराबाद राज्य का अंतिम निजाम शासक कौन था? चौबीस का आंसर हो जाएगा डी, मीर उस्मान अली खान जो था वो अंतिम निजाम शासक था। और बस यही था इसमें सवाल में। तो हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखा है? हिंद स्वराज पुस्तक बहुत ही बेहतरीन बुक है, सस्ती से आती है, पचास साठ रुपए की आती है, लेकिन हर किसी को पढ़ना चाहिए भारत में। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसको लिखा है महात्मा गांधी जी ने। पच्चीस का आंसर बी हो जाएगा। अगले सवाल पर चलते हैं, गदर पार्टी के नेता कौन थे? छब्बीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा बी, लाला हरदयाल जो थे वो गदर पार्टी के नेता थे। आनंद मठ उपन्यास के लेखक कौन है? बहुत ही बेहतरीन किताब है ये। सत्ताईस का आंसर क्या हो जाएगा? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। जो वंदे मातरम गीत है, हमारा राष्ट्रीय गीत, उसको इसी बुक से लिया गया है। निम्नलिखित किस स्थान पर डचों ने भारत में अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे? तो अट्ठाईस का आंसर क्या हो जाएगा? अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा, इसका आंसर ई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा, क्योंकि नागपट्टनम में भी था, चिनसुरा में, मछलीपट्टनम में भी था, पटना में भी, सूरत में भी, भरूच में भी था इसका फैक्ट्री। इसका आंसर ई हो जाएगा। किस युद्ध में हार के बाद बंगाल के नवाब ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, bihar और उड़ीसा के दीवानी अधिकार दिए थे? क्या पूछा है? बंगाल के नवाब ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी का अधिकार किस युद्ध में हारने के बाद दे दिया था? ट्वेंटी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? बक्सर का युद्ध, जो कब हुआ था ये आपको पता होना चाहिए, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था और सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई थी, उसी के तहत दिया गया था। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह में इलाहाबाद, अब का प्रयागराज का एक नेता कौन था? तीस का आंसर क्या हो जाएगा? मौलवी लियाकत अली, इसका आंसर ए हो जाएगा। चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा लगाना राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस क्षेत्र में इस्तेमाल किया गया नारा था? तो इकतीस का आंसर हो जाएगा ए, एरिनपुरा विद्रोह में इसका इस्तेमाल किया गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय आंदोलन का स्रोत वसंत के रूप में कौन मानता है? ये किस लेखक का मानना है कि ये राष्ट्रीय आंदोलन का स्रोत वसंत था? तो बत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर दिया हुआ है कि पीसी जोशी जी हैं, इतिहासकार हैं, इन्होंने ही सबसे पहली बार इसको कहा था। वैसे सबसे पहली बार बुक किसने लिखा था? तो वी डी सावरकर जी ने, विनायक दामोदर सावरकर जी जो हैं उन्होंने लिखा था अठारह सौ सत्तावन भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम नाम से उन्होंने बुक लिखा था। तैंतीस नंबर सवाल है कि गर्मी, स्पर्श, ठंडा और दबाव का केंद्र मानव मस्तिष्क के किस भाग में होता है? तो तैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी, पार्श्विक भाग में ये होता है, ललाट भाग के पीछे स्थित होता है, शरीर और त्वचा से संवेदी जानकारी प्राप्त करता है और ये संचारित करता है। ये कवक के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? चौंतीस का आंसर हो जाएगा डी, माइकोलॉजी के नाम से जाना जाता है। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा क्या होता है? पैंतीस का आंसर हो जाएगा सी, प्रमस्तिष्क लिखा हुआ है यहाँ पर। प्रमस्तिष्क मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा होता है। शरीर की सबसे लंबी पेशी कौन सी है? छत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? डी, सार्टोरियस, ये सबसे लंबी पेशी होती है शरीर के। कूल्हे को घुमाने, जोड़ने और घुमाने में मदद करता है, कूल्हा के पास होता है ये। सैंतीस नंबर पर चलते हैं, वसा का पूरी तरह से पाचन होता है। सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी, छोटी आंत में।
आमाशय में मौजूद पाचक रस डैश को पचाने में मदद करता है। अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? बी, केवल प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। पाचन तंत्र जिसको जठरांत्र क्षेत्र से बना होता है, इसे जीआई नली या पाचन तंत्र और यकृत, अग्नाशय और पित्ताशय की थैली भी कहा जाता है। तो अड़तीस का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला है कि मानव पोषण में पोषक तत्व की आवश्यकता, भोजन के सेवन का तरीका और शरीर में इसके उपयोग को विभिन्न चरणों में प्रस्तुत करना शामिल है, जो निम्न है। इनमें से कौन कौन सा होगा ये आपको छांटना पड़ेगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? उनचालीस का आंसर दिया हुआ है बी, यानी कि इसको सीक्वेंस में आपको लगाना है। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा? सबसे पहले आ जाएगा अंतर्ग्रहण में आता है, उसके बाद पाचन के लिए जाता है, डी के बाद ई आएगा, उसके बाद अवशोषण होता है, उसके बाद अनुकूलता होता है, उसके बाद बहिर्क्षेपण होता है। इसको आपको ऐसे ही सीक्वेंस में मैच करना होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? D E A C B, ये दिया हुआ है आंसर। ये कठिन क्वेश्चन है और ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। अगर आपने घटनाचक्र बायोलॉजी का MCQ किए होंगे तो वहाँ पर ये पूछा गया है, बायोलॉजी का डीप क्वेश्चन था ये। पित्ताशय में मौजूद पथरी किस चीज़ की पाचन को प्रभावित करती है? जो पथरी होता है वो किस चीज़ के पाचन को प्रभावित करती है? तो चालीस का आंसर हो जाएगा बी, वसा के पाचन को प्रभावित करती है ये। निम्नलिखित में किस जलीय जंतु में गलफड़े नहीं होते हैं? इकतालीस का आंसर हो जाएगा डी, व्हेल के पास गलफड़ा नहीं होता है। निम्न से कौन सी झिल्ली फेफड़े को ढकती है? तो बयालीस का आंसर हो जाएगा सी, फुफ्फुस वारण जो होता है ये किसको ढकती है? फेफड़े को ढकती है। वायवीय श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? जो हम लोग श्वसन करते हैं इसका अंतिम उत्पाद पूछा है आपसे क्या होता है? तो 43 का आंसर क्या हो जाएगा? D, C O two plus H two O जो है ये इसका अंतिम उत्पाद होता है। ओके, मानव शरीर में सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? बहिर्स्रावी ग्रंथि चौवालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ये आसान क्वेश्चन है। यकृत जो होता है ये सबसे बड़ा बहिर्स्रावी ग्रंथि होता है। मूत्र त्याग करने से पहले वह मानव शरीर के उत्सर्जन तंत्र के किस भाग में संग्रहित होता है? पैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए, मूत्राशय में संग्रहण होता है। मानव में प्रयोग प्रमुख उत्सर्जन उत्पाद क्या होता है? फोर्टी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा? ए, यूरिया जो होता है प्रमुख उत्सर्जन उत्पाद होता है मनुष्य के अंदर। निम्नलिखित में कौन सा एक अणु परमाणु कण नहीं है? फोर्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? सी, ड्यूट्रॉन जो है ये एक अणु परमाणु का कण नहीं होता है। बाकी न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन तो आप लोग जानते ही हैं। परमाणुवीय नाभिक किसने खोजा था? अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए, रदरफोर्ड ने खोजा था। इसका गोल्ड प्लेट वाला आपको पता होगा, अल्फा कण की बम्बार्डिंग की थी पतली सी सोने की परत पर, सारे अल्फा किरण पास हो गए थे। एक अल्फा किरण ऐसा था जो वापस आ गया था और वहीं पर इसने नाभिक की खोज की थी रदरफोर्ड ने। अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा होता है? फोर्टी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? यूरेनियम होगा इसका आंसर। ओके, अगर मानव निर्मित पूछा जाए तो कौन सा बोलोगे आप? मैं बता देता हूँ, उसको नोट कर लेना। अन अनो अन अनोक्टियम, अन अनोक्टियम जो होता है ये मानव निर्मित सबसे भारी धातु होता है, सबसे भारी तत्व होता है, एलिमेंट, लेकिन प्राकृतिक रूप से यूरेनियम होता है। ओजोन परत में छिद्र का मुख्य कारण क्या होता है? पचास का आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है कौन सा? कल भी हमने ये क्वेश्चन किया था। इसका आंसर हो जाएगा ई, यानी कि कौन कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ई, यानी कि इसमें डी भी होगा और बी भी होगा। मोमबत्ती का जलना कभी-कभी केमिकल रिएक्शन में भी आता है और कभी-कभी ये केमिकल चेंज में भी आता है और ये कभी-कभी फिजिकल चेंज में भी आता है। ओके, तो इसका आंसर बी और डी दोनों होना चाहिए। जल में आसानी से घुलनशील है, बावन का आंसर क्या हो जाएगा? सी, अमोनिया जो है ये आसानी से घुलनशील होता है। निम्नलिखित में किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है? और इस तरह के सवाल खूब पूछे जा सकते हैं। जिंक ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए घुली हुई मात्रा मापी जाती है। चौवन का आंसर हो जाएगा डी, ऑक्सीजन की। प्रदूषण के निर्धारण के लिए किसकी मापी जाती है? डिजॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा मापी जाती है। डिजॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा मापी जाती है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। ऑक्सीजन की वह मात्रा जल में कार्बनिक पदार्थ एवं जैव रासायनिक अपघटन के लिए आवश्यक होती है, उसी को मापा जाता है इसमें। वो क्या कहलाता है? उसको कहा जाता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी कि जल में जितने ज़्यादा जीव होंगे उसका बीओडी उतना ही ज़्यादा होगा, और बीओडी जितना ज़्यादा होगा यानी कि वो पानी प्रदूषित होता है। Oxygen demand, okay, biological oxygen demand. Ammonium chloride का घोल है कौन सा? तो पचपन का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, एसिडिक। अमोनियम क्लोराइड अल्कनीड का घोल होता है। वसा के जल अपघटन से क्या मिलता है? छप्पन का आंसर हो जाएगा ए, ग्लिसरॉल मिलता है। तेल का एक बैरल निम्न से कितना होता है लगभग में? एक बैरल तेल का दाम आपने सुना होगा इतना डॉलर हो गया है, तो उसी बैरल का माप पूछा है आपसे, तो संतावन का आंसर हो जाएगा बी, एक सौ उनसठ लीटर के आसपास एक बैरल होता है। यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? तो अंठावन का आंसर क्या हो जाएगा? ए, जूल। डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो 59 का आंसर क्या हो जाएगा? वातावरण में ध्वनि को नापने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है। और किसी सवाल में अगर कोई मिस्टेक देखता है निसंदेह भरपूर तरीके से कमेंट कीजिए, मैं उसको सुधार के अगले वीडियो में बता दूंगा। वायु की गति निम्नलिखित में किसके द्वारा नापी जाती है? साठ का आंसर हो जाएगा बी, एनीमोमीटर के द्वारा नापी जाती है। एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है? इकसठ का आंसर क्या हो जाएगा? Three point six into ten J होता है एक किलोवाट घंटा का मान। रेडियोधर्मिता की इकाई क्या होती है? तो बासठ का आंसर क्या हो जाएगा? सी, क्यूरी होती है, क्यूरी। रमन मैग्सेसे पुरस्कार जीतने वाले bihar के पहले व्यक्ति कौन हैं? ये तो पता ही होगा, रवीश कुमार को मिला था पिछले से पिछले साल।
Bihar के किस जिले में ग्रेनाइट पत्थर पाया जाता है? तो चौंसठ का आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा, यानी कि ग्रेनाइट पत्थर गया, जहानाबाद, अरवल, मुंगेर, जमुई, इन सब जगहों पर पाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। Bihar में सोना का सुरक्षित भंडार कहाँ है? पैंसठ का आंसर क्या हो जाएगा? ई, क्योंकि जमुई में भी मिला है और चंपारण के आसपास भी सोने का भंडार पाए जाने की पुष्टि हुई थी। पश्चिमी चंपारण के मनोर सोना, नींबूडिया, मटरिया, क्या लिखा हुआ, मटियरबा और एक जगह का नाम लिखा हुआ, इन सब जगहों पर भी सोना प्राप्त होता है और एक जमुई में भी कुछ दिन पहले ही मिला है। Bihar में वाल्मीकि नगर के निकट निकाली गई नहर का नाम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ई। उत्तर प्रदेश और Bihar के संयुक्त प्रयास से बनी गंडक परियोजना के अंतर्गत गंडक नदी पर वाल्मीकि नगर के निकट एक बैराज निर्मित किया गया है तथा दो नहरें निकाली गई हैं यहाँ से। कौन कौन सी? पश्चिमी और पूर्वी, दो गंडक नहर यहाँ से निकाला गया है। और त्रिवेणी नहर जो है, त्रिवेणी नहर गंडक नदी से पश्चिमी चंपारण जिले के त्रिवेणी नामक स्थान से निकाला गया है। तो इनमें से तो कोई सा भी आंसर नहीं होगा। और एक और मैं बता देता हूँ, जैसे ढाका और त्यूर नहर, ये भी नहर का नाम आता है। ये नहर अभी चंपारण जिले में ही स्थित है। ये गंडक नदी की सहायक नदी लाल वाकिया और त्यूर नदियों से निकाला गया है। ओके, तो सबके बारे में मैंने बता दिया। पूर्वी गंडक नहर और पश्चिमी गंडक नहर निकाला गया है। पश्चिमी गंडक नहर नेपाल में और पूर्वी गंडक नहर Bihar में निकाली गई है। और फिर त्रिवेणी नहर आगे जाकर निकलता है। त्रिवेणी नहर गंडक नदी से पश्चिमी चंपारण जिले के त्रिवेणी नामक स्थान से निकाला गया है। ओके, अगला सवाल पर चलते हैं कि नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाले Bihar के जिलों का सही समूह कौन सा है? इसका तो मैंने शॉर्ट वीडियो में ट्रिक भी बताया हुआ आप सभी को। 67 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज। ओके, अगले सवाल पर चलते हैं, किस राज्य का उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई 345 किलोमीटर है? ये Bihar राज्य है अपना। अड़सठ का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। और आपको बताना है कि पूर्व से पश्चिम लंबाई कितनी है राज्य की। Bihar के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र की पहाड़ियाँ किस समूह की हैं? दक्षिण पश्चिम क्षेत्र, ये Bihar हो गया, ये बीच में गंगा नदी बह रही है, यहाँ की पहाड़ी पूछ रहा है आपसे। तो 69 का आंसर क्या हो जाएगा? ये विंध्यन श्रेणी की है, ये रोहतास के आसपास जो मिलती हैं। दक्षिण Bihar के प्रधान नदी सोन का उद्गम स्थल कौन सा है? सत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? अमरकंटक की पहाड़ी है जो छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है। यहीं से सोन नदी भी निकलती है और ये कहाँ पर आके मिल जाती है? पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। Bihar का कौन सा जिला नेपाल और उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है? इकहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? डी, पश्चिमी चंपारण। कोसी गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो बहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? बी, कटिहार के समीप में मिल जाती है।
bihar राज्य की मुख्य नकदी फसल कौन सी है? 73 का आंसर क्या हो जाएगा? सी गन्ना दिया हुआ है। अगर यहाँ पर जूट दिया हुआ रहता तो वो भी आंसर हो जाता। bihar में बरौनी का तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बनाया गया था? इसका आंसर सभी को पता होना चाहिए, रूस के सहयोग से बनाया गया था 1964 ईस्वी में। सन 2011 के जनगणना के अनुसार bihar के कुल जनसंख्या में पुरुषों की जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? 75 का आंसर क्या हो जाएगा? बावन दशमलव एक चार परसेंट पुरुष हैं bihar में। अब इसको सौ में से घटा दीजिए, उतने परसेंट महिलाएं हैं bihar में। सन 2011 के जनगणना के अनुसार bihar के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है? तो छिहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी, शेखपुरा में सबसे कम आबादी निवास करती है। 2011 जनगणना पर वीडियो बना हुआ है, आप दृष्टि I S Bihar समग्र या के बी सी नाइन bihar समग्र में जाकर देख सकते हैं, डिटेल में वीडियो मिल जाएगा आपको। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये सासाराम में स्थित है शेरशाह का मकबरा। नालंदा विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था? बहुत ही आसान आसान से सवाल है। 78 का आंसर क्या हो जाए? बख्तियार खिलजी ने ध्वस्त कर दिया था इसको। नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये महायान बौद्ध धर्म का, महायान बौद्ध धर्म का केंद्र था ये। बौद्ध शिक्षा का bihar के क्षेत्र में सर्वप्रथम कौन आए थे? 79 का आंसर हो जाएगा सी, पुर्तगाली। पटना कलम शैली का शुभारंभ कब से माना जाता है? तो जब मुगल साम्राज्य का पतन होता है उसी के बाद पटना कलम की शुरुआत होता है। तो 80 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, 1760 ईस्वी के आसपास से माना जाता है पटना कलम की शुरुआत। पावापुरी में स्थित कमल रूपी तालाब के बीच निर्मित जल मंदिर का संबंध किससे है? 81 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, जैन धर्म से संबंधित है ये। स्वतंत्र भारत का पहला छात्र आंदोलन कहाँ पर हुआ था? 82 का आंसर हो जाएगा बी, पटना में हुआ था, 1955 ईस्वी में दिया हुआ है। स्वतंत्र भारत का पहला छात्र आंदोलन bihar की राजधानी पटना में हुआ था। Bihar में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? 83 का आंसर हो जाएगा बी, 29 जून उन्नीस सौ अड़सठ को पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। Bihar में प्रथम जैन संगति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? ये पता ही होगा आप लोगों को किसके शासनकाल में हुआ था। और ये बहुत बड़ा जैन भी था, फिर ये दक्षिण भारत चला गया तो वहीं पर सतलेखना पद्धति के द्वारा इस राजा ने अपने प्राण त्याग की थी। तो ये है था चंद्रगुप्त मौर्य। निम्नलिखित में से भारतीय स्वतंत्रता का अधिकार पत्र किसे कहा जाता है? भारतीय स्वतंत्रता का अधिकार पत्र। तो 85 का आंसर क्या हो जाएगा? इसमें दिया हुआ ई कि अठारह सौ अंठावन का जो भारत अधिनियम है उसको मान रहा है कि भारतीय स्वतंत्रता का अधिकार पत्र कहा जाता है, अठारह सौ अंठावन का अधिनियम। आगे बढ़ें। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? दसवीं अनुसूची में दल बदल प्रतिरोधी विधायन दिया हुआ है। दल बदल जो एक दल से दूसरे बदल में जाते हैं ना, उसी के संबंधित दिया हुआ है प्रावधान किसमें? दसवीं अनुसूची में। और बावनवां संविधान संशोधन था, फिफ्टी सेकेंड संविधान संशोधन 1985 में इसको ऐड किया गया था।
आगे बढ़ते हैं, भू सुधार किसमें है? ये नौवीं अनुसूची में है। संघ और राज्यों के मध्य शक्ति का विभाजन ये सातवीं अनुसूची में है, सबका बता दिया मैंने। और क्या था? पंचायती राज ये किसमें है? तो ये ग्यारहवीं अनुसूची में है। इनमें से कौन सा एक भारतीय संसद का कार्य नहीं है? तो एटी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को दंडित करना ये भारतीय संसद का कार्य बिल्कुल नहीं है। महाभियोग की प्रक्रिया जरूर है, लेकिन ये दंड में नहीं आता है महाभियोग की प्रक्रिया। और एक चीज़ का ध्यान रखना, सारे क्वेश्चन को वीडियो पॉज करके अटेम्प्ट करना है आपको और अंत में अपने स्कोर भी बताने हैं। राज्यसभा और लोकसभा की शक्तियाँ किस क्षेत्र में समान हैं? ये यूपीएससी प्रीवियस ईयर का सवाल है। कहाँ पर राज्यसभा और लोकसभा की शक्ति समान है? तो 88 का आंसर क्या हो जाएगा? संविधान संशोधन करने के मामले में राज्यसभा और लोकसभा की शक्तियाँ समान हैं। नई अखिल भारतीय सेवाएँ गठित करने के मामले में आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत राज्यसभा की शक्तियाँ ज़्यादा हैं। कटौती प्रस्ताव लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। सरकार को हटाने का विषय यानी कि अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्ति निहित होती है किसमें? राष्ट्रपति वाली जो पद्धति होती है उसको में। तो 89 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा ए, राष्ट्रपति में निहित होती है। ये यूएसए में जो राष्ट्रपति होते हैं उनके पास सब कुछ होता है, सारे पावर एक ही आदमी में निहित होता है। जबकि अपने देश में कौन सा है? संसदीय पद्धति है। निम्न से कौन राज्यसभा का अध्यक्ष होता है? तो नब्बे का आंसर क्या हो जाएगा? भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। प्राकलन समिति के दो सदस्यों का कार्यकाल होता है कितने वर्षों का? तो 91 का आंसर क्या हो जाएगा? बी, एक वर्ष का। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो एक वर्ष का। एक वर्ष का। मैंने दो सदस्य बोल दिया था, एक वर्ष का कार्यकाल होता है प्राकलन समिति का। तीस मेंबर होते हैं इसके। सबसे बड़ी समितियों में से एक है प्राकलन समिति। 91 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी। राज्यसभा के बारे में निम्न से कौन सा कथन गलत है? तो 92 का आंसर क्या होगा? राज्यपाल राज्यपाल के बारे में है। बहुत ज़्यादा मिस्टेक कर रहा हूँ मैं, आंखें चौंध जाती हैं पढ़ते पढ़ते उसके कारण से। तो 92 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी। राज्यपाल सदैव मंत्रिमंडल के सलाह पर कार्य करने को बाध्य है। ये चीज़ यहाँ पर गलत दिया हुआ है। राज्यपाल के पास अपनी विवेकाधीन शक्तियाँ भी होते हैं। कब कब होता है? जैसे मान लो bihar में तीन पार्टियाँ हैं, बीजेपी, आरजेडी और जेडीयू। तीनों में से किसी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलेगा। तो राज्यपाल के अंदर ये उसकी बुद्धि पर निर्भर करता है कि वो किस पार्टी को बुलाती है सरकार बनाने के लिए। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा कि बी गलत दिया हुआ है राज्यपाल के बारे में। 93 नंबर सवाल पर चलते हैं कि भारत में न्यायिक सक्रियता संबंधित है किससे? तो 93 का आंसर क्या हो जाएगा? ये जनहित याचिका से संबंधित है, पीआईएल से संबंधित है। Justice B N P N Bhagwati का नाम सुना होगा आप लोगों ने।
उन्हीं के द्वारा लाया गया था पहली बार जनहित याचिका की सुनवाई। राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण का मुख्य संरक्षक होता है, कुत्ते बहुत ज़्यादा भौंक रहे बाहर। 94 का आंसर हो जाएगा सी, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो होता है राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण उसका मुख्य संरक्षक होता है। अगले सवाल पर चलते हैं हम लोग कि भारतीय मानक समय देशांतर डैश डिग्री पूर्व से मेल खाता है। तो 95 का आंसर क्या हो जाएगा? साढ़े बिरासी डिग्री है और ये इलाहाबाद के पास से गुजरती है, सभी को पता होगा। पूर्वी घाट पर्वत की सबसे दक्षिणी पहाड़ी कौन सी है? पूर्वी घाट का पूछा है, जैसे ये भारत है तो ये है पश्चिमी घाट और ये है पूर्वी घाट, इसमें सबसे दक्षिण में पूर्वी घाट में कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 96 का, सेवरॉय की प्रधान पहाड़ी आती है, सेवरॉय की पहाड़ी। निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए, माही, साबरमती, पेन्नार और ब्रह्मणी, ये नदियां हैं। उपरोक्त दी गई नदियों का जल ग्रहण क्षेत्र का सही बढ़ते क्रम में से कौन सा सही है? जल ग्रहण क्षेत्र क्या होता है? जहां से उस नदी में जल आता है, जैसे गंगा नदी है, इसका जल ग्रहण क्षेत्र में आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान का भाग भी आता है, क्योंकि गंगा की सहायक नदियाँ और उसकी सहायक नदियाँ ये सारा मिलकर क्या बनाती हैं? जल ग्रहण क्षेत्र बनाती हैं। ये सारा मिलकर क्या बनाती है? जल ग्रहण क्षेत्र बनाती हैं। तो ये पूछा है कि इन नदियों का जल ग्रहण क्षेत्र के मामले में क्रम में लगाना है आपको, बढ़ते क्रम में, कम से ज़्यादा। तो 97 का आंसर दिया हुआ है सी, सबसे अधिक होता है साबरमती का, उसके बाद माही का, उसके बाद ब्रह्मणी का, उसके बाद पेन्नार का। भारत का सबसे बड़ा सरदार सरोवर बांध किस नदी पर निर्मित है? 98 का आंसर हो जाएगा, ये नर्मदा नदी पर बनाया गया सरदार सरोवर बांध गुजरात में, और यहीं पर सरदार पटेल जी की प्रतिमा भी बनाई गई है। 99 नंबर सवाल पर चलते हैं हम लोग कि निम्नलिखित में से कौन सा बैराज या बांध भारत बांग्लादेश सीमा के सबसे नज़दीक है? तो 99 का आंसर हो जाएगा सी, फरक्का बैराज जो है ये सबसे नज़दीक है। गंगा नदी व्यवस्था से पानी को पथांतरण करने के लिए 1975 में फरक्का बांध बनाया गया था। आर्द्र भूमि और उनके स्थान के संबंध में कौन सा गलत जोड़ी है, इसको चुनना है आपको। रोपर झील पंजाब, सांबर झील राजस्थान, दीपोर बील असम, हरिके झील केरल नहीं, हरिके झील भी कहाँ पर है? तो ये भी है पंजाब में ही। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सौ का आंसर हो जाएगा कि डी गलत दिया हुआ है। भारत का निम्नलिखित में कौन सा भाग गर्मियों में पहला मानसून प्राप्त करता है? तो देखो ये ये भारत है, दक्षिण पश्चिम मानसून इस तरफ से आता है, सबसे पहले केरल में वर्षा होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिमी घाट पर सबसे पहले वर्षा होती है। एक सौ एक का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ एक का हो जाएगा सी हो जाएगा इसका। प्रायद्वीप के बरसाती क्षेत्रों और उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानी इलाकों में कौन से वन पाए जाते हैं? तो पर्णपाती वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती। पर्णपाती का मतलब क्या होता है? ऐसे वन जहाँ पर पत्ते गिर जाते हैं एक मौसम में, पत्ता गिरा दे उसी को पर्णपाती कहा जाता है। तो एक सौ दो का आंसर बी हो जाएगा।
भारत में पहली वाणिज्यिक उड़ान निम्न से कहाँ से की गई थी? सबसे पहले वाणिज्यिक उड़ान कॉमर्शियल प्लेन 103 का आंसर ए हो जाएगा इलाहाबाद से। ओके, इलाहाबाद से नैनी के लिए चलाई गई थी, 9.5 किलोमीटर ही है मात्र, 15 मिनट का उड़ान था। और ये कब चलाया गया था? 1911 में पहला कॉमर्शियल प्लेन उड़ा था भारत में। 104 है कि पूर्व रेलवे का मुख्यालय डैश में स्थित है। 104 का आंसर हो जाएगा डी, कोलकाता में स्थित है ये। 105 है कि व्यक्तिगत प्रयोज्य आय के बारे में निम्नलिखित कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो 105 का आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर दिया हुआ है 105 का आंसर हो जाएगा सी, इसमें ट्रांसफर पेमेंट अंतरण भुगतान भी शामिल नहीं होता है। यही स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। एनपीए गैर निष्पादित परिसंपत्तियां एक ऋणी या अग्रिम है जो कितने दिनों का अवधि के लिए मूलधन या ब्याज भुगतान पर अतिदेय है। 106 का आंसर क्या हो जाएगा? 90 दिन। 90 दिन तक मान लो आपने पैसा लिया, 90 दिन तक ना तो आपने बैंक को मूलधन वापस किया, ना ही उस पर कोई ब्याज मिल रहा है बैंक को, तो ये क्या हो जाता है? ये एनपीए हो जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ऐसा एसेट्स जो बैंक के ऊपर भार बन रहा है। समझ में आ गया होगा एनपीए क्या होता है। क्या आरबीआई को वैधानिक तरलता अनुपात एसएलआर को आधार 50 आधार अंकों तक कम करना चाहिए या फिर क्या करना चाहिए? इस तरह के टिपिकल क्वेश्चन अगर आपको इकोनॉमिक्स का समझ में नहीं आ रहा है, इकोनॉमिक्स का बेसिक लेक्चर जाके देखिए इकोनॉमिक्स लेक्चर में, तभी इस तरह के सवाल समझ में आएंगे। इसका हो जाएगा सी, अनुसूचित बैंक वाणिज्यिक बैंक अपने ऋण दरों में कटौती करेंगे। जब एसएलआर को कम किया जाता है तो क्या हो जाता है? बैंकों को सस्ता ऋण मिलेगा, सस्ता ऋण मिलेगा तो बैंक सस्ता ऋण देंगे, सस्ता ऋण देंगे तो बैंक को क्या करेंगे, बैंक दर को नीचे कर देंगे ऋण के रेट को। तो वही तो है, अनुसूचित बैंक अपने ऋण दरों में कटौती करेंगे, आपको ऋण आसानी से मिल जाएगा जब एसएलआर कम किया जाता है तो। भारत में मुद्रास्फीति को मापा जाता है, 108 का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। किसकी सिफारिश पर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई थी? 109 का आंसर हो जाएगा ए, नरसिम्हन समिति की सिफारिश पर इसकी स्थापना की गई थी। 110 है कि निम्नलिखित में किसके संदर्भ में आप कभी-कभी समाचार पत्रों में एम्बर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स पाते हैं? 110 का आंसर क्या हो जाएगा? ये होगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है ये विभिन्न देशों को अलग-अलग चीज़ों पर सब्सिडी देती है, विकासशील देशों को, विकसित देशों को, उसी में इस शब्द का यूज किया जाता है, एम्बर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स वगैरह का। अलग-अलग सब जो उत्पाद होते हैं उसके आधार पर भी सब्सिडी अलग-अलग दी जाती है, है ना। अगला है कि मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? बहुत ही अच्छे सवाल है, इस तरह के सवाल आपसे पूछ सकता है। डिटेल्ड में आपको ये सब आपका कहाँ मिल जाएगा, एक्सप्लेनेशन वाले पीडीएफ में मिल जाएगा। 111 का आंसर हो जाएगा ए, यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है। निम्नलिखित में ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित था? 112 का आंसर क्या हो जाएगा? भारत का डेयरी उद्योग से संबंधित था ऑपरेशन फ्लड।
भारत में सार्वजनिक ऋण वर्तमान में किसके द्वारा प्रबंधित है? ऋण किसके द्वारा प्रबंधित होता है? तो ये आरबीआई प्रबंधन करता है, इसका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। 114 है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंक दर को कम करने की डैश की ओर जाता है। बैंक दर को अगर कम करता है तो क्या हो जाएगा? 114 का आंसर क्या हो जाएगा? बाजार में अधिक तरलता आ जाएगा। अब इसके लिए आपको मुद्रास्फीति वाला जो मैंने इकोनॉमिक्स में लेक्चर देख लिया है उसको देखना पड़ेगा डिटेल में। इसका मतलब क्या होता है, जो बैंकों को लॉन्ग टर्म के लिए ऋण देगी ना, जो बैंक दर क्या होता है, एक दर होता है, रेट होता है, जिससे कम पर कोई भी बैंक जो है वो आरबीआई जो है वो किसी भी बैंक को ऋण नहीं देता है। अब देखो बैंक दर अगर कम हो गया यानी कि बैंकों को ऋण क्या मिल रहा है, कम दाम पर मिल रहा है, सस्ता में ऋण मिल रहा है। तो बैंक क्या करेंगे, लोगों में खूब सस्ता ऋण बांटेंगे, यानी कि लोगों के पास कैश आएगा। कैश आने का मतलब क्या होता है कि बाजार में तरलता बढ़ जाएगी। तरलता का मतलब क्या होता है, करेंसी के नोट जो हैं वो बाजार में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, इससे मुद्रास्फीति बढ़ने की संभावना होती है। एक स्टेप आगे का भी मैं बता रहा हूँ, जिनको समझ में नहीं आ रहा है इकोनॉमिक्स का बेसिक लेक्चर जाके देखिए, तभी समझ में आएगा। सिल्वीकल्चर संबंधित है किससे? 115 का आंसर क्या हो जाएगा, सी वानिकी से संबंधित है। 116 है कि bihar कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर के अधीन कितने नए महाविद्यालय खोले जाने की घोषणा की गई है? यूनिवर्सिटी के अंदर कितने नए कॉलेज खोले जाएंगे? तो 116 का आंसर हो जाएगा ए, तीन नए कॉलेज खोले जा रहे हैं। अगला सवाल है कि bihar सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत यूपीएससी की मुख्य परीक्षा तैयारी के लिए कितने रुपए का प्रोत्साहन दिया जाता है? अगर आप यूपीएससी का प्री पास करते हैं तो आपको मेंस की तैयारी के लिए bihar सरकार बहुत सारा मदद देती है। पूछ रहा है कितने रुपए का मदद देती है आपको, तो 117 का आंसर क्या हो जाएगा, एक लाख रुपए का मदद देती है एक ही बार। bihar पंचायत चुनाव दो हज़ार इक्कीस की अधिसूचना किस तिथि को जारी की गई? तो 118 का आंसर हो जाएगा सी, 24 अगस्त 2021 को जारी की गई। जनरल लड़कों को ये एक लाख रुपया नहीं मिलता है, बाकी सभी को मिलता है। निम्न से किस पद के लिए पंचायत 2021 का चुनाव ईवीएम से नहीं बल्कि मतपत्र से कराया जा गया था? तो 119 का आंसर क्या हो जाएगा, ए, सरपंच के लिए कराया गया था। प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर विवेक देवरॉय ने बुजुर्गों के लिए जीवन की गुणवत्ता सूचकांक शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की। इसमें bihar का कुल कितना स्कोर था? तो 120 का आंसर हो जाएगा बी, 51.82 था bihar का स्कोर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल। किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं की मदद के लिए मेरा काम मेरा मान योजना को शुरू किया है? 121 का आंसर हो जाएगा डी, पंजाब सरकार ने शुरू किया था। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? 122 का आंसर क्या दिया हुआ है? 122 का आंसर दिया हुआ है बी, जेबी महापात्रा का नाम लिखा हुआ है। इसको एक बार फिर से रीचेक जरूर कर लेना। निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में माई पैड माई राइट परियोजना का उद्घाटन किया? 123 का आंसर हो जाएगा डी, त्रिपुरा राज्य में इन्होंने उद्घाटन किया था माई पैड माई राइट।
निजी बैंकों के आयात को वित्त पोषित करने के लिए विदेशी मुद्रा समाप्त होने के बाद किस देश ने खाद्य आपातकाल की घोषणा की, क्योंकि विदेशी मुद्रा संकट बिगड़ गया था? तो 124 का आंसर हो जाएगा डी, श्रीलंका में ये घोषणा किया गया था। एडिडाइटेस्ट इन प्ले अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? एडिडास होगा, बहुत खराब लिखा है, एडिडास प्ले के लिए। 125 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, मीराबाई चानू को चुना गया था, मीराबाई चानू इसका आंसर हो जाएगा। फिरदौसी कादरी एक वैज्ञानिक जिन्होंने लाखों लोगों को बचाने वाले टीकों की खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, रमन मैग्सेसे पुरस्कार द्वारा किस जीत किसने जीता है या किस देश से संबंधित है? इनको रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है, ये किस देश से संबंधित है यही सवाल बस होना चाहिए था, इतना सारा खींच दिया है। 126 का आंसर हो जाएगा सी, बांग्लादेश के हैं ये। अगले सवाल पर चलते हैं कि निम्नलिखित में किसने bird photographer of the year 2021 का पुरस्कार जीता था? तो 127 का आंसर हो जाएगा ए, एलेजांद्रो प्रीतो ने ये अवार्ड जीता था। 128 है कि निम्नलिखित में किसने पुरुषों के व्यक्तिगत रिकर्व में तीरंदाजी में कांस्य पदक को टोक्यो पैरालंपिक 2020 में जीता? 128 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, हरविंदर सिंह ने जीता था। अगले सवाल पर चलते हैं। हिंदी दिवस के अवसर पर किस संस्थान ने अपना प्रोजेक्ट उड़ान लॉन्च किया? तो 129 का आंसर हो जाएगा बी, आईआईटी बॉम्बे ने लॉन्च किया था। निम्नलिखित में किसे प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 मिला था? 130 का आंसर क्या हो जाएगा? आशा भोसले को दिया गया था पिछले से पिछले साल। भारत में मुस्लिम महिला अधिकार दिवस पूरे देश में डैश को मनाया जाता है। तो 131 का आंसर हो जाएगा ए, एक अगस्त को मनाया जाता है। भारत और किस देश के बीच कॉर्पेट का छत्तीसवां संस्करण हिंद महासागर क्षेत्र में शुरू हुआ है? 132 का आंसर हो जाएगा डी, इंडोनेशिया और भारत के बीच में शुरू हुआ है। 133 है कि निम्नलिखित कौन जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया, पिछले साल नेतृत्व किया था। 133 का आंसर क्या हो जाएगा? ए, मीनाक्षी लेखी नेतृत्व किया था। किस देश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता अगस्त 2021 करने के लिए फ्रांस से पदभार ग्रहण किया था? 2021 में ही बहुत ही पुराना current affairs दिया है, नया Test series बेच रहे हैं ये लोग, पुराना current affairs डाल के कितना बड़ा फ्रॉड करते हैं ना। 134 का आंसर हो जाएगा सी, भारत बना था अध्यक्ष। निम्नलिखित में किसे पच्चीसवां लेखा महानियंत्रक के रूप में नियुक्त किया गया था? 135 का आंसर क्या हो जाएगा? बी, दीपक दास को। 136 है कि शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला पहला राज्य कौन बन गया था? शहरी क्षेत्र में वन संसाधन अधिकार को मान्यता देने वाला। तो 136 का आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर दिया हुआ 136 का आंसर सी दिया हुआ है, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ राज्य है वो। एक सौ सैंतीस है किस राज्य सरकार ने काकोरी ट्रेन षड्यंत्र का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया? तो आपको पता ही होगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने।
एक सौ अड़तीस है, किस बैंक ने ऑनर फर्स्ट बैंकिंग समाधान शुरू करने के लिए भारतीय नौसेना के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो इसका आंसर हो जाएगा D, IDFC first bank ने यह हस्ताक्षर किया है। अगला है कि इसरो के अनुसार किस संगठन ने रिमोट सेंसिंग उपग्रह डेटा साझाकरण में सहयोग पर एक समझौता हस्ताक्षर किया है? तो एक सौ उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए, ब्रिक्स। ब्रिक्स ने रिमोट सेंसिंग उपग्रह डेटा साझाकरण पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया ब्रिक्स के सदस्य देशों ने। और आज का आखिरी सवाल है, और वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताना। कहीं पर कोई मिस्टेक हुआ हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं उसको सुधार कर दूंगा। सुडोको के गॉडफादर माकी काजी का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश से थे? 140 का आंसर क्या हो जाएगा? ये जापान के रहने वाले थे। आपके कितने मार्क्स आए ये ज़रूर बताइए। अगला टेस्ट अगले दिन आ जाएगा। Thank you so much.